इस वक्त की बड़ी खबर लातेहार से सामने आ रहे हैं लातेहार पुलर्स को उग्रवादियों के खलाफ बड़ी सफलता मिली है हजारो राउन जिंदा कादूस के साथ अर्ध निर्मित बंदूग भी बरामत किये गए हैं नवसली संगठन टीपी सी के निशान देही पर चुपा कर रखे गए थे हत्यार जियां बता दूँ कि गुप्त सूशना के आधार पर कारवाई करते हुए अन्य सामान भी बरामत किये गए हैं तो बड़ी खबर लातेहार से सामने आ रही है लातेहार पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है हजारो राउंड जिंदा कादूस के साथ अर्ध निर्मित बंदूग बरामत किये गए हैं वहीं टीपी सी नकसली आदेश गंजू को गिरिफतार कर लिया गया है तो अगरवादियों के खलाफ बड़ी कारवाई हजारो राउंड जिंदा कादूस के साथ अर्ध निर्मित बंदूग बरामत हुए हैं वहीं बतादू कि गुप्त सूशना के आधार पर कारवाई की गई है जिसमें पुलिस को सफलता हाथ लगी है वहीं बतादू कि इस कारवाई में टीपीसी नक्सली आदेश गंजु को गिरफतार किया गया है तो लातेहार से बड़ी खबर सामने आई है टीपीसी नक्सली आदेश गंजु को गिरफतार किया गया है खबर पर जादा जौनकारी के लिए रुख करेंगे माई समवादाता प्रभू दयाल तिवारी का प्रभू दयाल उगरवादियों के खिलाफ पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है क्या कुछ अपडेट से आपके पास चली एक पकड़ाया था उसी की निसान देखी पर जो है यह जो भी बोले वारुद है वो बरामत किये गए है तो यह खासर पर देखा जा रहा है क्या कुछ बरामत किया गया है फिर से सवाल दोराओंगी पर प्रभु देयाल क्या कुछ मौके से बरामत किया गया है तो बिल्कुल बतादे चले कि यह देशी पिस्टल है एक है करीब जिन्दा एक तो अठाथी जो है जिन्दा जिन्दा गोली बरामत किया गया है यह अलग अलग नाइन में में का है किन्दा अठावत किया गया है यह पांच सोपचास गोली बरामत किया है कि बिल्कुल यह आधेश गंजू जो है उर्फ मंगरा है उसी के नितान देही पर जो है जो कि इसका जो है चत्रा दिला का रहने वाला है उसी के निसान देही पर ही जो है नक्सली जो है छुपा के रखा गया था इसी को सर बरामत किया गया जी बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया प्रभुदयाल तमाम जानकारियों के लिए तो लाते हाथ पुलस को बड़ी सफलता हाथ लगी है गुप्त सुचना के आधार पर कारवाई करती हो कई समान बरामत किये गया है साथी टीपी सी नक्सली आदेश गंडु को भी गिरफतार क किया गया है